नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको ये बहुत ही खूबसूरत सा फूल वाला डिज़ाइन बनाने के लिए बताऊंगी। ये बहुत ही खूबसूरत है और इसे आप आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस डिज़ाइन को बनाने के लिए। सबसे पहले देखिए, आप स्वेटर के अनुसार अपने सिलाई पर फंदे डाल लीजिए। जितना फंदा की आपको ज़रूरत है उतना फंदा आप सिलाई पर डाल लीजिए और जिस तरह का बॉर्डर बनाना है उस तरह का आप बॉर्डर बना लीजिए। और बॉर्डर बनाने के बाद आप ये डिज़ाइन शुरू कीजिए। तो इस डिज़ाइन को शुरू करने के लिए हम सबसे पहले देखिए यहाँ पहला फंदा को इस तरह सीधा से उतार लेंगे और देखिए ये सारे फंदे को हम सीधा बना लेंगे। जितना भी फंदा है उसको इस तरह से हम पहली सिलाई, पहला जो सिलाई हम बनाएंगे तो इस तरह से हम सीधा पूरी सिलाई बनाते जाएंगे। पूरा सिलाई हम सीधा बना लेंगे। पहली सिलाई देखिए कंप्लीट हो गया है। अब हम बनाएंगे दूसरी सिलाई उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उतार लेंगे और इस तरह से हम दूसरा फंदा बनाएंगे, दूसरा सिलाई बनाएंगे। पूरी सिलाई हम उल्टा बना लेंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई उल्टा बना लेंगे। यहाँ देखिए हम दूसरी सिलाई कंप्लीट कर लिए हैं। अब हम बनाएंगे सीधा की तरफ से तीसरी सिलाई। तीसरी सिलाई भी देखिए इसी तरह पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को हम सीधा बना लेंगे। जैसे हम सीधा बुनते हैं उस तरह से सभी फंदा को हम सीधा बुन लेंगे। तो ये हम पूरी सिलाई सीधा बना लेते हैं। अब देखिए ये सीधा की तरफ से हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम बनाएंगे उल्टा की तरफ से दूसरी। अब जो सिलाई, अब हमारा डिजाइन शुरू होगा। तो अब हम उल्टा के तरफ से आपको बना करके बताते हैं। उल्टा के तरफ से देखिए हम पहला फंदा को उतार लेंगे, धागा को पीछे करेंगे और अब हम उल्टा के तरफ से पूरी सिलाई हम सीधा बनाएंगे। तो इसको हम सीधा बुन लेंगे। इसको देखिए ये हमारा उल्टा के तरफ से है, इसको हम उल्टा बुनते हैं लेकिन हम यहाँ पर सीधा बुनेंगे। ये पूरी सिलाई हम इस तरह से सीधा बुन लेंगे पूरी सिलाई। देखिए ये हमारा उल्टा के तरफ से था जिसको कि हम सीधा बनाए हैं और ये मेरा सिलाई जो हम डिजाइन बना रहे हैं उसका पहला सिलाई था। तो अब हम बनाते हैं सीधा के तरफ से। तो देखिए अब हम ये सीधा की तरफ से आ गए हैं और अब हम सीधा पहला फंदा को हम ऐसे देखिए उल्टा से उतार लेंगे, धागा को इस तरह से पीछे करेंगे और एक फंदा को हम सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह सीधा बुन लेंगे। अब धागा को आगे करेंगे और फिर एक फंदा सीधा बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारा एक जाली बन जाएगा। फिर देखिए धागा को आगे करेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे।
तो यहाँ हमारा बन गया एक और एक, दो जाली बन गया। अब दो जाली बनाने के बाद देखिए एक फंदा पर हम एक दो बार लपेट करके इसको हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम पांच फंदा पे बनाएंगे। दो, तीन, चार और एक, पाँच। पांच फंदा पर हम इस तरह से दो बार लपेट करके बना लेंगे। अब हम एक फंदा को सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह एक फंदा को दो बार लपेटने के बाद एक बार सिर्फ एक बार लपेट के उतार लेंगे। फिर अब देखिए धागा को आगे करेंगे और यहाँ पर अब हम चार जाली बनाएंगे। एक हो गया, दो, फिर ये तीन और एक, चार जाली बना लेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारा यहाँ पर एक, दो, तीन, चार जाली बन गया। अब हम यहाँ पर पांच फंदा में फिर उसी तरह दो बार लपेटेंगे। एक, दो, तीन, चार और एक, पाँच। पाँच फंदा में हम दो बार लपेट करके इसको इस तरह से उतार लेंगे और एक फंदा को हम एक बार लपेट करके सीधा बुन लेंगे इस तरह से। अब फिर देखिए एक फंदा बुन लिए। अब फिर हम यहाँ पर चार जाली बनाएंगे। एक, ये दो, एक, तीन और एक, चार जाली बना लेंगे। देखिए इस तरह चार जाली बन गया मेरा यहाँ। एक, दो, तीन, चार जाली बन गया। अब हम फिर पांच फंदा में उसी तरह से दो बार लपेटेंगे और एक फंदा बनाएंगे, फिर दो बार लपेटेंगे, एक फंदा बनाएंगे। इस तरह से हम पांच फंदा पे बनाएंगे। तीन हो गया, देखिए एक, दो, दो बार इसको लपेट के इसको निकाल लेंगे। चार हो गया, देखिए ऐसे दो बार लपेटेंगे, इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम पांच फंदा पे दो बार लपेट करके पांच फंदा पर निकाल लिए हैं। अब एक फंदा को हम सीधा बुन लेंगे। फिर यहाँ पर हम चार फंदा बनाएंगे। देखिए चार जाली बनाएंगे। एक, दो, तीन और एक, चार जाली बना लेंगे इस तरह से। चार जाली बना के फिर हम पांच फंदा पे उसी तरह लपेट के बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और एक, पाँच पे बना लेंगे। पाँच फंदा पे देखिए इस तरह से जाली बना लेंगे और एक फंदा पे, सॉरी, पांच फंदा पे लपेट के बना लेंगे और एक फंदा को बिना लपेटे एक फंदा सीधा बना लेंगे। अब यहाँ पे हम दो जाली बनाएंगे, एक और एक, दो जाली बनाएंगे। दो जाली हम इसलिए बना रहे हैं कि ये हमारा यहाँ जो जाली बनेगा ये हमारा मेकअप कर जाएगा, इसमें घर घटेगा या बढ़ेगा नहीं। अब लास्ट वाला फंदा जो है इसको हम सीधा से बुन देंगे। तो इसको देखिए इस तरह हम सीधा बुन दिए हैं। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए एक फंदा को उतार लेंगे उल्टा से और देखिए एक फंदा इसको हम धागा को पीछे कर लेंगे और इसको हम सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार और एक, पांच फंदा को हम सीधा बना लेंगे। फिर धागा को आगे करेंगे और ये देखिए पांच फंदा जो है इसको हम उतार लेंगे, खोल लेंगे इसको। ये तीन, चार और एक, पाँच, पांचों फंदा को हम इस तरह से खोल लेंगे। फिर धागा को हम पीछे करेंगे और इस जो नौ फंदा को हम सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और अब देखिए धागा को आगे करेंगे और ये पांचों फंदा को हम इस तरह से उतार लेंगे, खोल के इसको हम उतार लेंगे। देखिए इस तरह से पांचों फंदा को खोल लेंगे और इस धागा को अब हम पीछे करेंगे और अब हम इसको सबको सीधा बुनेंगे। जितना भी नौ फंदा है इसको हम सबको सीधा बुन लेंगे। देखिए इसको इस तरह से हम पूरी सिलाई सीधा बुन लेंगे और पांच फंदा को सिर्फ खोल के उतार लेंगे, इसको बुनेंगे नहीं। बस धागा को आगे करेंगे और ये पांच फंदा को खोल लेंगे, उतार लेंगे, इसको बुनेंगे नहीं। देखिए इस तरह से इसको पीछे कर लेंगे और इसको हम बना लेंगे पूरे को। एक, दो, तीन, इसको सबको हम इसी तरह बना लेंगे।
अब देखिए हम बुनेंगे सीधा के तरफ से, और सीधा के तरफ से देखिए कैसे बुनेंगे। पहला फंदा को हम उतार लेंगे, अब धागा को हम पीछे कर लेंगे और देखिए ये सभी फंदा को हम देखिए एक दो तीन, अब हम सीधा बुनेंगे, चार और एक, पांच फंदा को हम सीधा बुन लेंगे और ये जो पांच फंदा है इसको हम फिर से उतार लेंगे। इस पांच फंदा को हम उतार लेंगे इस तरह, और इसको जो है हम फिर जितना भी फंदा है इसको हम सीधा बुन लेंगे। यहाँ देखिए जितना फंदा है सबको हम सीधा बुन लेंगे। नौ फंदा है इसमें, तो इस नौ फंदा को हम सीधा से बुन लेंगे। नौ फंदा हम सीधा बुन लिए और अब हम इस पांच फंदा को फिर उतार लेंगे, इसको हम बुनेंगे नहीं। इसी तरह हम पूरी सिलाई बनाएंगे, इसको बुनेंगे नहीं, सिर्फ इसको हम सीधा बुनते जाएंगे। तो हम सीधी पूरी सिलाई बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई सीधा के तरफ से बना लिए हैं। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को हम उतार लेंगे और ये जो, जो फंदा हम ये है अब इसको हम उल्टा बनाते जाएंगे। उल्टा के तरफ से अब हम उल्टा बनाएंगे। तो ये देखिए हम पांचों फंदा, ये जो हमारा छह फंदा है इसको हम बना लिए हैं। अब हम इसको देखिए पांच फंदा जो हम पहले बिना बुने उतार के रखे हैं इसको हम इस तरह से उतार लेंगे इस सिलाई पर, और इसको आगे से लेकर के हम इस तरह से पांचों फंदा को एक फंदा बना देंगे। देखिए इस तरह से एक फंदा बना देंगे और अब हम इस सबको फिर से ऐसे बुनते बुनते जाएंगे। जितना भी फंदा है सबको हम उल्टा बुन लेंगे और ये पांच फंदा जो है इसको हम एक फंदा बना देंगे, इसको हम एक फंदा बना देंगे और अब हम इसको सबको उल्टा बना देंगे। इस तरह हम पूरी सिलाई बना लेंगे।
अब देखिए ये हमारा पूरा सिलाई कंप्लीट हो गया है। अब हम इसको इस तरह से रिपीट करते जाएंगे। देखिए ये हमारा खूबसूरत सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएंगे। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करेंगे और ढेर सारा शेयर करेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.